गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं जगदीश नेहरा आप सबका वीपीसी प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत करता हूं। जी आयनु, मोस्ट welcome. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे अर्थ के ऊपर, पृथ्वी के ऊपर जो कटिबंध यानी कि जोन है उनके बारे में। इसके अलावा हम चर्चा करेंगे पृथ्वी के ऊपर जो घास के मैदान हैं जो विभिन्न कटिबंध में या जोन में पाए जाते हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। लास्ट वाली वीडियो से दो क्वेश्चन मैंने उठाए हैं जो UPSC, PCS, SSC, CDS, NDA, railway तमाम एग्जाम के अंदर बार बार रिपीट होते हैं। इन दो क्वेश्चन के ऊपर चर्चा करने के बाद हम आगे बढ़ेंगे। तो देखिए, पहला क्वेश्चन है आपके सामने, मकर संक्रांति यानी कि विंटर सोलिस्टिस कब होता है? ऑप्शन है 21 जून, 23 मार्च, 22 दिसंबर, 23 सितंबर। तो दोस्तों, क्वेश्चन को करने से पहले आपको ऑप्शन पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको क्वेश्चन समझ में आ जाता है तो सारे ऑप्शन पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो देखिए, मकर संक्रांति क्या होता है, फिर उसके बाद जानेंगे विंटर सोलिस्टिस। देखिए, कल की वीडियो में हमने जाना था, जैसे ये हमारी अर्थ होगी पृथ्वी, अर्थ के बीचों बीच एक लाइन है जिसको हम बोलते हैं भूमध्य रेखा या इक्वेटर। इसको हम बोलते हैं इक्वेटर या विषुवत रेखा, जिसका अक्षांश कितना है? जीरो डिग्री अक्षांश। और कल बताया था इक्वेटर के साउथ में, भूमध्य रेखा के दक्षिण में जो है स्थित है उसे बोलते हैं दक्षिणी गोलार्ध। और उसके अंदर दक्षिणी गोलार्ध के अंदर साउदर्न हेमिस्फीयर के अंदर साढ़े तेईस डिग्री साउथ लेटिट्यूड यानी कि साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश, इसको हम बोलते हैं मकर रेखा। तो देखिए, इंग्लिश में बोलते हैं मकर रेखा को ट्रोपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। अब देखिए, जानते हैं कि मकर संक्रांति होता क्या है। दोस्तों, इस चीज को ध्यान से सुनना। मकर रेखा जो है, जो ट्रोपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न है, वो साउदर्न हेमिस्फीयर में, दक्षिणी गोलार्ध के अंदर है। और 22 दिसंबर को सनलाइट, सूर्य की किरणें 22 दिसंबर को मकर रेखा पर बिल्कुल सीधी पड़ती है। 22 दिसंबर को सूर्य की किरणें मकर रेखा पर बिल्कुल परपेंडिकुलर पड़ती हैं और इसी घटना को बोलते हैं क्या? मकर संक्रांति। इसी घटना को क्या बोलते हैं? मकर संक्रांति। ये डेट कौन सी है? 22 दिसंबर। 22 दिसंबर को सूर्य की किरणें मकर रेखा पर बिल्कुल सीधी पड़ती है, लंबवत पड़ती है, सिर के ऊपर पड़ती है, जिसकी वजह से क्या होता है, 22 दिसंबर, जो 22 दिसंबर है 22 दिसंबर को जब सूर्य किरणें मकर रेखा पर सीधी पड़ती हैं, वो डेट कौन सी है? 22 दिसंबर। 22 दिसंबर दक्षिणी गोलार्ध का, दक्षिणी गोलार्ध का, क्योंकि मकर रेखा कहां पर है? दक्षिणी गोलार्ध में, साउदर्न हेमिस्फीयर में दक्षिणी गोलार्ध का सबसे लंबा दिन होता है, सबसे बड़ा दिन। This is very very important. 22 दिसंबर दक्षिणी गोलार्ध का सबसे लंबा दिन है। अगर दिन लंबा है तो रात क्या होगी? वो छोटी होगी। यानी कि इसी 22 दिसंबर को क्या होता है, अगर 22 दिसंबर को दिन बड़ा है दक्षिणी गोलार्ध में तो रात कैसी हो जाएगी? छोटी हो जाएगी। दक्षिणी गोलार्ध की सबसे छोटी रात, सबसे छोटी रात। और देखिए जब 22 दिसंबर को सूर्य किरणें मकर रेखा पर सीधी पड़ती है दक्षिणी गोलार्ध में तो क्या होती है? गर्मी होती है। दक्षिणी गोलार्ध में क्या होती है? गर्मी होती है। लेकिन जो उत्तरी गोलार्ध है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, यहां पर क्या होगी? सर्दी। आप सब जानते हो, हम सब उत्तरी गोलार्ध में रहते हैं क्योंकि भारत जो है उत्तरी गोलार्ध में स्थित है और दिसंबर के महीने में हमारे यहाँ पर क्या पड़ती हैं? सर्दियां पड़ती हैं, इसलिए इसको बोलते हैं विंटर सोलिस्टिस। तो देखिए 22 दिसंबर को क्या होता है? मकर संक्रांति। मकर संक्रांति का अर्थ क्या है? जब सूर्य किरणें मकर रेखा पर सीधी पड़ती हैं उस घटना को बोलते हैं मकर संक्रांति। और मकर संक्रांति की डेट क्या है? 22 दिसंबर। तो इसका आंसर क्या बन जाएगा? सी, 22 दिसंबर। 22 दिसंबर दक्षिण गोलार्ध का सबसे बड़ा दिन होता है और सबसे छोटी रात होती है। अगर मैं बाकी अगर बात करूं, जो मकर संक्रांति होती है इसको हम ये भी बोलते हैं विंटर सोलिस्टिस, हिंदी में बोलते हैं शीत अयनात। इसका मतलब ये होता है जब उत्तरी गोलार्ध में क्या पड़ती है? सर्दी पड़ती है, और दक्षिणी गोलार्ध में क्या होती है? गर्मी होती है। तो मकर संक्रांति या शीत अयनात में क्या होता है? उत्तरी गोलार्ध में, उत्तरी गोलार्ध में सर्दी एवं दक्षिणी गोलार्ध में क्या होती है? गर्मी होती है। दक्षिणी गोलार्ध में गर्मी। देखिए दोस्तों, रट्टा नहीं मारना, क्योंकि 22 दिसंबर को सूर्य की किरणें मकर रेखा पर सीधी पड़ती हैं। मकर रेखा दक्षिणी गोलार्ध में है, इसलिए दक्षिणी गोलार्ध में क्या रहेगी? गर्मी, और उत्तरी गोलार्ध में क्या रहेगी? सर्दी। तो ये था मकर संक्रांति के बारे में। मकर संक्रांति का अर्थ क्या होता है? मकर रेखा पर सूर्य किरणों का सीधा पड़ना। घटना कब की है ये? 22 दिसंबर की।
दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, question number two. Question number two भी बहुत बार रिपीट होता है SSC, यूपीएससी, रेलवे के एग्जाम में। बसंत विषुव, इंग्लिश में बोलते हैं स्प्रिंग इक्विनोक्स कब होता है? लास्ट वीडियो में मैंने बताया था इक्विनोक्स का अर्थ क्या होता है। इक्विनोक्स जो है इसका अर्थ होता है जब सूर्य की किरणें इक्वेटर के ऊपर, भूमध्य रेखा के ऊपर बिल्कुल सीधी पड़ती हैं, जिसकी वजह से डे नाइट इक्वल हो जाते हैं, उस घटना को इक्विनोक्स कहते हैं। और वहीं से क्या बना, इक्वेटर। और इक्विनोक्स की हिंदी होती है विषुव। तो स्प्रिंग क्या है, एक सीजन है, बसंत विषुव कब होता है? तो देखिए ये हमारा इक्वेटर है, सॉरी ये हमारी अर्थ है, अर्थ के बीचों बीच एक लाइन है, जीरो डिग्री अक्षांश, जीरो डिग्री लैटिट्यूड, अक्षांश को लैटिट्यूड कहते हैं, और इस रेखा को बोलते हैं इक्वेटर, भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा। अब देखिए <clears throat> होता क्या है, भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा या जीरो डिग्री लैटिट्यूड यानी कि जीरो डिग्री अक्षांश एक ऐसी लाइन है जिस पर पूरी साल दिन रात हमेशा क्या होते हैं, बराबर होते हैं। पहला पॉइंट तो यही बता देता हूं आपको, भूमध्य रेखा पर दिन रात इस लाइन के ऊपर पूरे साल दिन रात बराबर होते हैं, बराबर होते हैं। और एक बार यूपीएससी के एग्जाम में पूछा गया था कि वो कौन सा लैटिट्यूड है, वो कौन सा अक्षांश है जहां पर बारह घंटे का दिन होता है। तो जवाब क्या होगा आपका, जीरो डिग्री अक्षांश यानी कि भूमध्य रेखा, यानी वर्ष भर पूरी साल बारह घंटे का दिन होता है, घंटे का दिन होता है। ये सिर्फ और सिर्फ भूमध्य रेखा के ऊपर है। लेकिन पूरे साल में दो दिन ऐसे आते हैं जब पूरी पृथ्वी पर, पूरी अर्थ के ऊपर दिन रात बराबर हो जाते हैं। वो दो डेट हैं, एक है इक्कीस मार्च, एक है तेईस सितंबर। तो देखिए <clears throat> इक्कीस मार्च एवं तेईस सितंबर। और देखिए इक्कीस मार्च, मार्च के महीने में कौन सी, कौन सा सीजन होता है, बसंत होता है जिसको बोलते हैं स्प्रिंग। और सितंबर के महीने में शरद होता है जिसको इंग्लिश में बोलते हैं ऑटम। इक्कीस मार्च एवं तेईस सितंबर को सूर्य की किरणें, सूर्य की किरणें भूमध्य रेखा पर, भूमध्य रेखा पर लंबवत पड़ती हैं, लंबवत पड़ती हैं, जिससे पूरी पृथ्वी पर, जिससे पूरी पृथ्वी पर होल अर्थ के ऊपर कह लीजिए दिन रात बराबर हो जाते हैं, दिन रात बराबर हो जाते हैं, हो जाते हैं। इस घटना को, इस घटना को विषुव, इंग्लिश में बोलते इक्विनोक्स कहते हैं। और ये घटना सिर्फ दो दिन होती है, पूरी पृथ्वी पर होनी चाहिए, लेकिन भूमध्य रेखा पर तो पूरे साल ऐसा होता है, दिन रात बराबर इस लाइन पर रहेंगे पूरे साल, लेकिन पूरी पृथ्वी के ऊपर दिन रात सिर्फ दो ही डेट में होते हैं बराबर, एक 21 मार्च, एक 23 सितंबर। मार्च के महीने में कौन सी, कौन सा सीजन होता है? बसंत, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं स्प्रिंग। और सितंबर के महीने में शरद ऋतु होती है, जिसको बोलते हैं ऑटम। तो इसलिए 21 मार्च को क्या होता है? 21 मार्च को बसंत विषुव होता है। और 23 सितंबर को क्या होता है? 23 सितंबर को होता है शरद, शरद को बोलते हैं ऑटम कह लीजिए, शरद विषुव। तो याद रखना विषुव या इक्विनोक्स जो है वो कौन सी लाइन के ऊपर होता है, कौन से लैटिट्यूड या अक्षांश के ऊपर होता है? जीरो डिग्री अक्षांश, जिसको भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा भी कहते हैं। और विषुवत रेखा की खास बात यह है, पूरे वर्ष यहाँ पर सनलाइट बिल्कुल सीधा पड़ता है, जिसकी वजह से यहाँ पूरे वर्ष भर सिर्फ इस लाइन के ऊपर पूरे साल दिन रात बराबर रहेंगे, लेकिन पूरी पृथ्वी पर दो डेट में दिन रात बराबर रहते हैं। अब वैसे थोड़ा सा बता देता हूँ, 21 मार्च को विश्व वन दिवस के रूप में मनाया जाता है वैसे, और 23 सितंबर को हरियाणा शहीदी दिवस के रूप में मनाया जाता है, क्योंकि इसी दिन जो पुण्यतिथि है वो किसके है? रेवाड़ी से बिलोंग करते थे स्वतंत्रता सेनानी राव तुलाराम कह लीजिए। अब एक लास्ट पॉइंट बचा है, मकर संक्रांति हमने जान ली 22 दिसंबर को होती है, जब सूर्य की किरणें मकर रेखा पर पड़ती हैं। और विषुव या इक्विनोक्स कब होता है? 21 मार्च और 23 सितंबर को होता है, जब सूर्य की किरणें भूमध्य रेखा पर सीधी पड़ती है। अब एक लास्ट पॉइंट है कर्क संक्रांति, जिसको बोलते हैं क्या? Summer solstice. मैं इसको यहां से हटा रहा हूं। देखिए क्वेश्चन पूछ लेता है। <clears throat> उत्तरी गोलार्ध का, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर का, उत्तरी गोलार्ध का सबसे लंबा दिन, उत्तरी गोलार्ध का सबसे लंबा दिन कौन सा है? तो ऑप्शन है 22 दिसंबर, बी 21 मार्च, सी 21 जून, और डी है 23 सितंबर। उत्तरी गोलार्ध का, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर का सबसे लंबा दिन कौन सा है? तो देखिए इसका आंसर बता सकते हो आप, आंसर क्या है रहेगा इसका। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर का लॉन्गेस्ट डे कौन सा है? 22 दिसंबर, 21 मार्च, 21 जून, 23 सितंबर। देखो लास्ट वीडियो मैंने आपको बताया था, जैसे ये हमारी अर्थ हो गई और अर्थ के बीचों बीच एक लाइन है जिसको हम बोलते हैं इक्वेटर, और इसके उत्तर में भूमध्य रेखा, ये तो आपकी भूमध्य रेखा है, इसके उत्तर में क्या है? उत्तरी गोलार्ध। ये आपका उत्तरी गोलार्ध या दक्षिणी गोलार्ध है। उत्तरी गोलार्ध में साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड, उत्तरी अक्षांश, जो साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश है, इसको बोलते हैं कर्क रेखा, ट्रोपिक ऑफ कैंसर। अब देखिए इसने पूछा उत्तरी गोलार्ध का सबसे लंबा दिन कौन सा है। क्या होता है, ये बात है 21 जून की। 21 जून को सूर्य की किरणें सनलाइट कर्क रेखा पर बिल्कुल सीधी पड़ती है। 21 जून को सूर्य की किरणें कर्क रेखा पर बिल्कुल सीधी पड़ती है। 21 जून को सूर्य की किरणें कर्क रेखा पर बिल्कुल सीधी पड़ती है, परपेंडिकुलर। और कुछ सेकंड के लिए चीजों की जो भी स्थान, जो भी वस्तु इसके ऊपर रखेंगे दोपहर के समय 21 जून को, उसकी कुछ सेकंड के लिए छाया नहीं बनती। सूर्य की किरणों का कर्क रेखा पर सीधा पड़ना क्या कहलाता है? कर्क संक्रांति कहलाता है। यानी कि 21 जून को सूर्य की किरणें, सूर्य की किरणें कर्क रेखा पर लंबवत पड़ती हैं, पड़ती हैं। इस घटना को, इस घटना को कर्क संक्रांति कहते हैं, कर्क संक्रांति। आप देखो कर्क स-, आपसे एक तो ये पूछा कर्क संक्रांति कब होती है? 21 जून को होती है। और आप जानते हो जून के महीने में क्या होती है? गर्मी होती है। This is very very important. तो क्वेश्चन बन गया, उत्तरी गोलार्ध में कर्क संक्रांति के समय क्या होती है? गर्मी होती है। तो दक्षिणी गोलार्ध में क्या होगी? सर्दी होगी, क्योंकि सूरज इस तरफ होता है, उत्तरी गोलार्ध के ऊपर से गुजर रहा होता है और यहाँ थोड़ा टेढ़ा होता है, ट्रांसवर्स कह लीजिए। तो कर्क संक्रांति, इसी कर्क संक्रांति को हम क्या बोलते हैं? देखिए कर्क संक्रांति के दिन क्या होता है, कर्क संक्रांति के समय उत्तरी गोलार्ध में गर्मी पड़ रही है, इसलिए इस घटना को हम क्या बोल देते हैं? समर सोलिस्टिस। इसको हम क्या बोल देते हैं? समर सोलिस्टिस। इंग्लिश में बोलते हैं ग्रीष्म अयनांत। कर्क संक्रांति इसका दूसरा नाम है ग्रीष्म अयनात। तो खास बात क्या होती है, ये घटना कब होती है? 21 जून को होती है। ग्रीष्म अयनात इसको इंग्लिश में बोलते हैं समर सोलिस्टिस, और इसका अर्थ ये होता है उत्तरी गोलार्ध में गर्मी होना। इसका अर्थ है उत्तरी गोलार्ध में, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में उत्तरी गोलार्ध में गर्मी, और अगर उत्तरी गोलार्ध में गर्मी है तो दक्षिणी गोलार्ध में क्या होगी? दक्षिणी गोलार्ध में सर्दी। ये कब होता है? ग्रीष्म अयनात या कर्क संक्रांति के समय, और डेट कौन सी? 21 जून। जब 21 जून को सूर्य की किरणें कर्क रेखा पर सीधी पड़ती हैं और कर्क रेखा कहाँ पर है? उत्तरी गोलार्ध में है, तो 21 जून उत्तरी गोलार्ध का सबसे लंबा दिन है। तो जवाब क्या बन जाएगा इसका? सी, 21 जून। 21 जून उत्तरी गोलार्ध का सबसे लंबा दिन, और 22 दिसंबर कौन से गोलार्ध का सबसे लंबा दिन है? दक्षिणी गोलार्ध का। रट्टा नहीं मारना। 22 दिसंबर को मकर संक्रांति है, होती है, और दक्षिणी गोलार्ध का ये सबसे लंबा दिन है, और 21 जून को कर्क संक्रांति या ग्रीष्म अयनात होता है, ये उत्तरी गोलार्ध का सबसे लंबा दिन है। और 21 मार्च और 23 सितंबर को सूर्य किरणें भूमध्य रेखा पर बिल्कुल सीधी पड़ती है, जिसकी वजह से पूरी पृथ्वी पर दिन रात बराबर हो जाते हैं। तो 21 मार्च और 23 सितंबर को दिन रात बराबर होते हैं। 21 मार्च को हम बोलते हैं बसंत विषुव, क्योंकि उस समय बसंत ऋतु होती है, और 23 सितंबर को बोलते हैं शरद विषुव, ठीक है, ऑटम इक्विनॉक्स एंड। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं कटिबंध या जोन के बारे में। यहाँ से क्वेश्चन बहुत सारे पूछे जाते हैं, खासकर यूपीएससी, SSC, पीसीएस, रेलवे के एग्जाम में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं। थोड़ा सा मैं पहले इंट्रो करवा देता हूँ। देखिए, ये आपकी कर्क रेखा है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश, और ये है साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश, मकर रेखा। कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच का जो एरिया मैंने ग्रीन कर रखा है, इसका मतलब है यहाँ पर सदाबहार एवरग्रीन पेड़ पौधे पाए जाते हैं जो हमेशा हरे भरे रहते हैं, और इसको बोलते हैं ट्रॉपिकल जोन या उष्ण कटिबंध। इससे थोड़ा सा ऊपर जाएंगे, कर्क रेखा और यानी कि साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश से लेकर साढ़े तेईस और पैंतीस के बीच का जो क्षेत्र है, जो मैंने ब्लैक कलर से क्रॉस कर रखा है ऐसे, उसको बोलते हैं उपोष्ण, सब ट्रॉपिक कह लीजिए, ठीक है। फिर आगे बढ़ते हैं, देखो दोनों गोलार्धों में सेम सिचुएशन है, एक का बता रहा हूं मैं। 35 से 45 के बीच का जो क्षेत्र है वो है शीतोष्ण, जिसको बोलते हैं टेम्परेट, थोड़ी सी गर्मी थोड़ी सी सर्दी यहाँ पर रहती है। और 45 से साढ़े छियासठ के बीच का जो क्षेत्र है उसे बोलते हैं उपध्रुवीय, सब पोलर। और साढ़े छियासठ से 90 के बीच में बर्फ जमी रहती है, कह लीजिए, ठंड बहुत ज़्यादा है, इसलिए उसको बोलते हैं पोलर या ध्रुवीय। सेम साउथ के अंदर है, वही कहानी कह लीजिए। अब एक एक को लेते हैं। देखो <clears throat> सबसे पहले मैं बात करता हूँ किसकी, उष्ण कटिबंध। सबसे पहले मैं बात करता हूँ उष्ण कटिबंध।
उष्ण कटिबंध, रट्टा नहीं मारना, उष्ण मैंने होती है गर्मी, कटिबंध मैंने कल बताया था जोन, अक्षांश रेखाओं के बीच का क्षेत्रफल कटिबंध कहलाता है। ये देखिए अक्षांश रेखाओं के बीच का क्षेत्र है, ये सारा का सारा कह लीजिए। उष्ण कटिबंध ऐसा कटिबंध जिसमें गर्मी पड़ती है, इंग्लिश में बोलते हैं ट्रॉपिकल जोन, ट्रॉपिकल जोन। पहला क्वेश्चन तो ये पूछेगा पेपर में, उष्ण कटिबंध किन अक्षांशों के बीच में पड़ता है, उष्ण कटिबंध किन अक्षांशों के बीच स्थित है। देखिए डायग्राम से आपको पता चल रहा है, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश, ये जो हरा क्षेत्र है साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश जिसको बोलते हैं कर्क रेखा, यहां से लेकर और साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश जिसको बोलते हैं मकर रेखा, यानी कि ग्लोब के ऊपर या पृथ्वी के ऊपर कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच का क्षेत्र उष्ण कटिबंध या ट्रॉपिकल जोन कहलाता है। तो उष्ण कटिबंध स्थित है, स्थिति क्या है इसकी, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पेपर में आता है। साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश से कहां तक है, साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश। अक्षांश में तो ये ऐसे लिखा जाएगा, साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड से साढ़े तेईस डिग्री साउथ लैटिट्यूड। लेकिन अगर रेखाओं के नाम पूछे आपसे तो दूसरा आंसर ये भी इसका सही है। साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश को क्या बोलते हैं, कर्क रेखा, जो भारत के बीचों बीच गुजरती है। कर्क रेखा से किसके बीच में, मकर रेखा। कर्क रेखा से मकर रेखा के बीच का क्षेत्र क्या कहलाता है, उष्ण कटिबंध कहलाता है। पहला पॉइंट हो गया। एक तो पेपर में ये पूछता है, मैं दोनों टॉपिक कवर करूंगा साथ में, घास के मैदान वाला भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो पेपर में पूछे भी जाते हैं। <clears throat> देखो आगे, इसके बाद बात करते हैं जो उष्ण कटिबंध है इसकी खास बात क्या है। कर्क रेखा से लेकर मकर रेखा के बीच जो सूर्य किरणें हैं, इस सारे क्षेत्र में सूर्य किरणें कहीं ना कहीं पर एक दिन सिर के ऊपर जरूर आएगी। आज कर्क रेखा के ऊपर सिर के ऊपर है, कल यहां पर हो सिर के ऊपर होगी। एक कर्क रेखा से लेकर मकर रेखा के बीच का जो क्षेत्र है, यहां पर प्रत्येक स्थान पर एक दिन सूर्य किरणें सिर के ऊपर जरूर आएंगी। और जब सूर्य किरणें सिर के ऊपर आती हैं, सनलाइट कह लीजिए, तो गर्मी होती है, यानी कि यहाँ पर गर्मी बहुत ज़्यादा है। तो इस एरिया में जब गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ती है तो इस एरिया में जो पानी है, जैसे महासागर हैं, सागर हैं या झील वगैरह कह लीजिए, उस पानी का वाष्पीकरण होता रहता है, वेपराइजेशन होता रहता है, जिसकी वजह से बारिश भी बहुत ज़्यादा होती है। तो उष्ण कटिबंध में गर्मी के साथ साथ वर्षा भी ज़्यादा है। और वर्षा एक बार पेपर में पूछा गया SSC सीजीएल 2016 के अंदर कि ट्रॉपिकल जोन या उष्ण कटिबंध में वार्षिक वर्षा कितनी होती है, तो जवाब क्या होगा? 200 से लेकर 250 सेंटीमीटर के बीच में, या 200 सेंटीमीटर से अधिक कह लीजिए वार्षिक वर्षा होती है। इस कटिबंध में 200 सेंटीमीटर से अधिक वार्षिक वर्षा होती है, वार्षिक वर्षा होती है। This is very very important. अब एक बार फिर पेपर में पूछा जाता है, ये पूछा भी गया है कि उष्ण कटिबंध में सबसे ज़्यादा बारिश कौन से सीजन में होती है। तो इस क्षेत्र में पानी बहुत ज़्यादा है और पानी का वाष्पीकरण कौन से सीजन में होगा? गर्मी में। और गर्मी को क्या बोलते हैं? Summer. This is very very important. तो यहाँ पर एक और पॉइंट बन गया, अधिक वर्षा ग्रीष्म ऋतु में होती है, ग्रीष्म ऋतु समर सीजन में होती है। फिर अगला पॉइंट देखिए, this is very very important. जो आपका उष्ण कटिबंध है, यहाँ पर गर्मी भी ज़्यादा पड़ रही है, बारिश भी यहाँ पर होती है। जहाँ पर गर्मी और बारिश दोनों ही ज़्यादा हो, वहाँ पर पेड़ पौधों और जानवरों की बहुत सारी वैरायटी मिलेंगी, बहुत सारी प्रजातियाँ मिलेंगी। और पेड़ पौधों और पशुओं की बहुत सारी प्रजातियों को हम क्या बोलते हैं? जैव विविधता, जिसको बोलते हैं biodiversity. This is very very important. पृथ्वी पर सबसे अधिक जैव विविधता वाला क्षेत्र कौन सा? तो जवाब क्या होगा? उष्ण कटिबंध, जो कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में पड़ता है। This is very very important. तो यहां पर पॉइंट बन गया, <clears throat> उष्ण कटिबंध में सर्वाधिक जैव विविधता, रट्टा नहीं मारना, बायोडायवर्सिटी, जैव विविधता का मतलब होता है पेड़ पौधों एवं जानवरों की अनेक प्रजातियां। तो आपसे पूछेगा, देखो चार ऑप्शन देगा, किस कटिबंध में, किस क्षेत्र में, किस जोन में सबसे अधिक जैव विविधता पाई जाती है? उष्ण कटिबंध, उपोष्ण, शीतोष्ण, उपध्रुवीय, ऐसे पूछेगा आपसे, ठीक है। तो उष्ण कटिबंध में सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है। ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कुछ और बातें हैं, आप इसको नोट कीजिए या स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा इसका।
देखिए अब इसको मैं रब कर रहा हूं यहां से। उष्णकटिबंध में 200 सेंटीमीटर से ज़्यादा बारिश होती है और 200 सेंटीमीटर से जहां ज़्यादा बारिश होती है वहां पर कैसे पेड़ पाए जाते हैं? सदाबहार वन पाए जाते हैं। तो एक और पॉइंट बन गया, इस क्षेत्र में उष्णकटिबंधीय ट्रॉपिकल एवरग्रीन उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन पाए जाते हैं। और देखिए उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन का एग्जाम्पल मैं दे रहा हूं यहां पर, रबर, आबुनस, महोगनी, रोजवुड, आयरनवुड, ये सारे के सारे कैसे वन हैं? सदाबहार वन है, इस क्षेत्र में पाए जाते हैं। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेते हैं। देखिए <clears throat> कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच का जो क्षेत्र है वो उष्णकटिबंध कहलाता है। और कल वाले लेक्चर में मैंने आपको बताया था लास्ट वीडियो में कि कर्क रेखा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर भारत के बीचों बीच गुजरता है, यानी कर्क रेखा भारत को दो भागों में बांटती है। तो देखिए ये दक्षिण भारत है आपका, यहाँ पर ऐसे कह लीजिए, यानी कि जो दक्षिण भारत है, साउथ इंडिया, दक्षिण भारत कौन से क्षेत्र में पड़ता है? उष्णकटिबंध में पड़ता है, क्योंकि कर्क रेखा भारत के बीचों बीच गुजरती है और कर्क और मकर के बीच का क्षेत्र क्या कहलाता है? उष्णकटिबंध कहलाता है। मैं यहाँ पर ऐसे डायग्राम से भी आपको समझा सकता हूँ, जैसे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, कर्क रेखा, ये आपकी भूमध्य रेखा है, और भारत के बीचों बीच कौन सी रेखा गुजरती है? कर्क रेखा, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश, ये इंडिया हो गया, ठीक है। ये चीजें बहुत काम आएगी। हरियाणा कौन से कटिबंध में है, भारत कौन से कटिबंध में है। देखिए कर्क रेखा से नीचे का क्षेत्र क्या कहलाता है? उष्ण कटिबंध कहलाता है। तो जो दक्षिण भारत है, ये वाला क्षेत्र, ये कौन से कटिबंध में आता है? उष्ण कटिबंध में आता है। दक्षिण भारत, दक्षिण भारत उष्ण कटिबंध में स्थित है। अब लास्ट पॉइंट, इस उष्ण कटिबंध में बड़े-बड़े घास के मैदान पाए जाते हैं, उनमें कहीं-कहीं पर झाड़ियां बहुत दूरी पर कह लीजिए, कहीं-कहीं पर पेड़ भी मिल सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर घास के मैदान हैं।
उष्णकटिबंधीय घास के मैदानों को विभिन्न क्षेत्रों में विभिन्न नामों से पुकारा जाता है। तो पेपर में बहुत बार आता है कि सवाना किस प्रकार का घास का मैदान है, या दक्षिण अमेरिका में जो उष्णकटिबंधीय घास के मैदान पाए जाते हैं उन्हें क्या कहते हैं, उत्तर अमेरिका में क्या कहते हैं, ऐसे तमाम क्वेश्चन आपसे पूछेगा। तो मैं साथ में घास के मैदान भी करवा रहा हूं आपको। तो उष्णकटिबंधीय घास के मैदान ये लेते हैं टॉपिक। अब अब इसको नोट कीजिए। इस क्षेत्र में घास के मैदान पाए जाते हैं। तो मैं यहाँ टॉपिक लिख रहा हूं, उष्णकटिबंधीय ट्रॉपिकल ग्रासलैंड, घास के मैदान। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्षेत्र में जो महाद्वीप हैं, जो देश स्थित हैं, इस क्षेत्र में कर्क और मकर रेखा के बीच में जो क्षेत्र है, यहाँ पर घास के मैदान पाए जाते हैं। उन घास के मैदानों को उष्णकटिबंधीय घास के मैदान बोलते हैं। तो मैं एक तरफ तो ले रहा हूं उष्णकटिबंधीय घास के मैदान और दूसरी तरफ लिख रहा हूं क्षेत्र, देश या महाद्वीप। तो देखिए शुरुआत करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कल मैंने आपको बताया था अफ्रीका एक ऐसा महाद्वीप है जिनमें से तीनों मेजर लैटिट्यूड पास होते हैं। कर्क रेखा, मकर रेखा और भूमध्य रेखा तीनों अफ्रीका महाद्वीप से गुजरती है। तो देखिए अफ्रीका महाद्वीप में जो घास के मैदान पाए जाते हैं, उष्णकटिबंधीय घास के मैदान, उन्हें क्या बोलते हैं? Savanna. This is very very important. आपसे क्या पूछेगा, सवाना कैसा घास का मैदान है, तो जवाब क्या होगा? उष्णकटिबंधीय। आप पूछेगा ये कहाँ स्थित है, तो इसका जवाब होगा अफ्रीका। अब मैं आपको एग्जैक्ट लोकेशन भी बता देता हूं। अफ्रीका ये महाद्वीप हो गया आपका अफ्रीका, ऐसे कह लीजिए। अफ्रीका महाद्वीप का जो पूर्वी क्षेत्र है, इन क्षेत्र में पाया जाता है, यानी कि जो पूर्वी अफ्रीका है, पूर्वी अफ्रीका, पूर्वी अफ्रीकी देशों में पाया जाता है, जैसे केन्या, तंजानिया, तंजानिया, इन देशों में जो घास का मैदान पाया जाता है उसे क्या बोलते हैं? सवाना। उसके बाद नेक्स्ट दूसरा घास का मैदान है लानोस, और लानोस जो घास का मैदान है ये कहाँ पाया जाता है? लानोस घास के मैदान पाया जाता है वेनेजुएला के अंदर, वेनेजुएला।
तीसरा, ये अमेरिका महाद्वीप में स्थित है। आपसे देश की सिचुएशन पूछ सकता है और ये पूछ सकता है कौन सा घास का मैदान है। तीसरा है Campos, very very important. Campos जो घास का मैदान है ये पाया जाता है कहां पर? ब्राजील, पैराग्वे और उरुग्वे, इन तीनों देशों में कौन सा घास का मैदान है? कैंपास। और जो कैंपास घास का मैदान है <clears throat> ये इन तीनों देशों में है। और ये तीनों देश कौन से महाद्वीप में पड़ते हैं? दक्षिण अमेरिका। तो आपसे ये पूछेगा पेपर में, दक्षिण अमेरिका में, साउथ अमेरिका में जो उष्णकटिबंधीय घास के मैदान है उन्हें क्या कहा जाता है? कैंपास कहा जाता है। अफ्रीका में जो उष्णकटिबंधीय घास के मैदान है उन्हें क्या बोलते हैं? सवाना। वेनेजुएला में जो घास के मैदान है उन्हें क्या बोलते हैं? लानोस। अब देखिए एक और देश है, आप दक्षिण अमेरिका के अंदर एक नदी बहती है, आपने सुना होगा अमेजन, और उस नदी घाटी का जो क्षेत्र है उसे बोलते हैं अमेजन बेसिन। अमेजन बेसिन में जो घास के मैदान पाए जाते हैं उन्हें बोलते हैं सेल्वास। चौथा है सेल्वास। ये घास के मैदान कहाँ पाए जाते हैं? Amazon basin, Amazon basin. और लास्ट है very very important parklands. Parkland जो घास के मैदान है कैसे हैं? उष्णकटिबंधीय हैं। और ये घास के मैदान कहाँ पाए जाते हैं? दक्षिण अफ्रीका। एक देश है दक्षिण अफ्रीका, जहां महात्मा गांधी ने अपनी जिंदगी के 21 साल गुजारे थे, जहां महात्मा गांधी एक वकील के रूप में गए थे और महात्मा बनकर आए थे, वो दक्षिण अफ्रीका। और वहां पर जो घास का मैदान है उसे क्या बोलते हैं? पार्कलैंड। तो रट्टा नहीं मारना, ये मैंने सारी तमाम बातें बता दी किसके बारे में, उष्णकटिबंध के बारे में। ये पांच घास के मैदान है, याद रखना। सवाना कहाँ पर है? अफ्रीका में, लानोस वेनेजुएला में, कैंपास ब्राजील, पैराग्वे, उरुग्वे यानी कि दक्षिण अमेरिका में, सेल्वास। देखो कैंपास जो है सबसे ज्यादा प्रायोरिटी जो दी जाती है वो ब्राजील को दी जाती है। This is very very important. Selvas कहाँ पर है? अमेजन बेसिन में। और पार्कलैंड कहाँ पर है? दक्षिण अफ्रीका के अंदर। अब आगे बढ़ते हैं, <clears throat> आप इसको नोट कर सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो इसका। इसके बाद अगला जोन हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो स्टूडेंट HSSC की तैयारी कर रहा है हरियाणा की, उसके लिए ये वाला बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपसे पूछेगा हरियाणा कौन से कटिबंध में स्थित है, तो उसका जवाब अब आ रहा है। देखिए हम आगे बढ़ते हैं उष्ण कटिबंध से। जैसे ऊपर की तरफ जाएंगे साढ़े तेईस डिग्री से लेकर पैंतीस डिग्री के बीच में, उत्तर में और साथ में दक्षिण में, दोनों जगह पर जो मैंने क्रॉस कर रखा है ब्लैक से और सर्कल कर रखा है रेड से, ये है आपका उपोष्ण, इंग्लिश में बोलते हैं सब ट्रॉपिक। साढ़े तेईस डिग्री से लेकर पैंतीस डिग्री उत्तरी अक्षांश, साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण से लेकर साढ़े सॉरी पैंतीस डिग्री दक्षिणी अक्षांश, इनके बीच में क्या है? उपोष्ण कटिबंध। और हरियाणा कहाँ पर पड़ता है? उपोष्ण कटिबंध में, क्योंकि हरियाणा का अक्षांश आपको बताया जाएगा सत्ताईस डिग्री से किसके बीच में है? तीस डिग्री के बीच में है। तो देखिए यहाँ पर <clears throat> उपोष्ण कटिबंध इंग्लिश में बता देता हूं, इसको बोलते हैं सब ट्रॉपिक जोन। सब ट्रॉपिक जोन। एक क्वेश्चन तो ये आता, उपोष्ण कटिबंध किन अक्षांशों के बीच में है, इसकी स्थिति क्या है? तो रट्टा नहीं मारना, इसकी स्थिति है देखिए साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश से पैंतीस डिग्री उत्तरी अक्षांश, ये वाला क्षेत्र क्या कहलाता है? उपोष्ण। इसी तरह से दक्षिण में भी है, साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश से पैंतीस डिग्री दक्षिणी अक्षांश, इसको बोलते हैं उपोष्ण। तो यहां लिख रहा हूं मैं साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश से पैंतीस डिग्री उत्तरी अक्षांश, यानी कि उत्तर में भी है और साथ में कहां पर है? दक्षिण में भी है। एवं लेकिन याद रखना है किसके बीच में? साढ़े तेईस से पैंतीस के बीच में। आप सिर्फ एंगल याद करोगे और कुछ नहीं याद करोगे। साढ़े साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश से पैंतीस डिग्री दक्षिणी अक्षांश, ये है आपका उपोष्ण कटिबंध। अब मैं HSSC के क्वेश्चन ले रहा हूं, हरियाणा कौन से कटिबंध में स्थित है? एक क्वेश्चन है, हरियाणा कौन से कटिबंध में स्थित है, कौन से कटिबंध में, जोन में आता है, कटिबंध में स्थित है। देखो ये बेसिक क्लास है और यहां पर बड़ी काम आ रही है। जैसा कटिबंध होगा ऐसी ही जलवायु होगी, ऐसे ही पेड़ पौधे होंगे, सब कुछ ऐसा ही मिलेगा आपको। अब देखो हम अक्षांश से पता लगा सकते हैं। हरियाणा उत्तरी गोलार्ध में स्थित है, नेक्स्ट लेक्चर में आपको बताऊंगा जब हरियाणा की ज्योग्राफी पढ़ेंगे। अब हरियाणा का अक्षांश बताता हूं। हरियाणा का जो अक्षांश है, हरियाणा का अक्षांश बता रहा हूं, हरियाणा सत्ताईस डिग्री उनतालीस मिनट उत्तरी अक्षांश से 30 डिग्री 55 मिनट उत्तरी अक्षांश के बीच स्थित है। रट्टा नहीं मारना, आप सिर्फ पहले वाला याद कर सकते हो। 27 से 30 के बीच में हरियाणा आता है। 27 डिग्री उत्तरी अक्षांश से लेकर 30 डिग्री उत्तरी अक्षांश के बीच में हरियाणा, मैंने पूरा भी लिखा है। याद करने का बड़ा आसान सा फंड है। नौतिया कितना होता है? 27। ऐसे आप याद कर सकते हो इसको, 27 से 30 के बीच में। तो अब देखो जो उपोष्ण कटिबंध है किस किस के बीच में बताया मैंने, 23 से किसके बीच में, 35 के बीच में, यानी कि हरियाणा कौन से कटिबंध में आता है? उपोष्ण कटिबंध में आता है Haryana. This is very very important. उपोष्ण सब ट्रॉपिक जोन में है, उपोष्ण कटिबंध में स्थित है। अब आगे बढ़ते हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट है। उपोष्ण कटिबंध के बाद आता है 35 से 45 के बीच में। ये देखिए 35 डिग्री से लेकर 45 डिग्री उत्तर में, 35 डिग्री से लेकर 45 डिग्री दक्षिण में। ये कौन सा कटिबंध है? शीतोष्ण, शीत प्लस उष्ण, यानी गर्मी सर्दी दोनों इसमें पड़ती है। यहाँ पर सूर्य किरणें थोड़ी तिरछी पड़ती है और इस क्षेत्र में अनाज बहुत ज्यादा होता है। तो देखिए अगला है हमारा शीतोष्ण कटिबंध। यहाँ मौसम बड़ा सुहावना होता है। शीतोष्ण कटिबंध इंग्लिश में बोलते हैं इसे टेम्परेट जोन, टेम्परेट जोन। अब मैं इसको सिंपली करता हूँ, शीतोष्ण का संधि विच्छेद करूँ तो शीत प्लस उष्ण होगा, और शीत मैंने क्या होता है सर्दी, और उष्ण मैंने क्या होता है गर्मी, यानी गर्मी सर्दी सुहावना मौसम इस क्षेत्र में होगा। शीतोष्ण कटिबंध की स्थिति क्या है? तो याद रखना एंगल सिर्फ 35 डिग्री से लेकर 45 डिग्री के बीच में क्या है शीतोष्ण कटिबंध, उत्तर में भी है और साथ में कहां पर है दक्षिण में भी है। 35 डिग्री उत्तरी अक्षांश से लेकर 45 डिग्री उत्तरी अक्षांश, ये हो गया, ये तो हो गया उत्तर में, साथ में दक्षिण में भी है। ये जो हरा हरा कर रखा मैंने प्लस का निशान, ये शीतोष्ण कटिबंध का है। एवं 35 डिग्री दक्षिणी अक्षांश से 45 डिग्री दक्षिणी अक्षांश, तो 35 से 45 के बीच में क्या है? शीतोष्ण कटिबंध। यहाँ मौसम बड़ा सुहावना है, सूर्य की किरणें थोड़ी तिरछी पड़ेगी। हमारा जो जम्मू कश्मीर है, थोड़ा सा हिमाचल का भाग, वो सारा किस में आता है? शीतोष्ण कटिबंध में आता है। तो अब देखिए एक पॉइंट यहाँ पर, this is very very important. मौसम सुहावना है तो इस वजह से यहाँ पर अनाज बहुत ज्यादा होता है, ठीक है। तो एक पॉइंट है, इस वजह से शीतोष्ण कटिबंध को हम ब्रेड बास्केट ऑफ अर्थ कहते हैं। शीतोष्ण कटिबंध को, क्योंकि यहाँ अनाज ज्यादा होता है, इन क्षेत्रों में अनाज बहुत ज्यादा होता है, ठीक है। शीतोष्ण कटिबंध को पृथ्वी की रोटी की डलिया कहते हैं या टोकरी कहते हैं। और देखिए अब सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेते हैं, इस शीतोष्ण कटिबंध क्षेत्र में भी घास के मैदान और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो देखिए शीतोष्ण कटिबंध घास के मैदान, तो देखिए सबसे पहले मैं यहां लेता हूं शीतोष्ण कटिबंध घास के मैदान। घास के मैदान कौन से हैं? शीतोष्ण कटिबंध टेम्परेट जोन, जो 35 से 45 के बीच में आते हैं उत्तर और दक्षिण में। और इधर लेता हूं क्षेत्र, क्षेत्र का मतलब देश या महाद्वीप जो आपसे पूछेगा। तो सबसे पहले लेते हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा पेपर में जो पूछा गया है, प्रेरी। प्रेरी घास के मैदान कहां पर हैं? तो जवाब होगा उत्तर अमेरिका, उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में है। और देश अगर पूछे तो कौन सा है? USA, United States of America. इन्हीं प्रेरी घास के मैदानों के पास में एक पर्वत भी है, रॉकी पर्वत। और इन्हीं मैदानों में, प्रेरी घास के मैदानों में रॉकी पर्वत पर एक गर्म और शुष्क ड्राई हवा चलती है, जिसको हम क्या बोलते हैं? चिनूक, जिसको हम हिमबक्सी भी कहते हैं। तो प्रेरी घास के मैदान कहाँ पर है? उत्तर अमेरिका महाद्वीप में। देश कौन सा? यूएसए। प्रेरी कैसा घास का मैदान है? शीतोष्ण कटिबंध कह लीजिए। दूसरा है पंपास।
This is very very important, UPSC बहुत बार पूछती है इस क्वेश्चन को। पंपास घास के मैदान अर्जेंटीना में पाए जाते हैं और अर्जेंटीना कहाँ पर है? दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में। ये घास के मैदान बहुत चौड़े हैं, 7,50,000 वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल है इनका, कह लीजिए पंपास घास के मैदानों का। तो ये कहाँ पर है? अर्जेंटीना। और अर्जेंटीना कहाँ पर है? दक्षिण अमेरिका। तो पंपास घास के मैदान कौन से महाद्वीप में? दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में। देश कौन सा है? अर्जेंटीना। ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। तीसरा है वेल्ड। तीसरा घास का मैदान कौन सा है? वेल्ड। जो वेल्ड घास के मैदान है ये कहाँ पाए जाते हैं? अफ्रीका महाद्वीप में। वेल्ड घास के मैदान कहाँ पर पाए जाते हैं? अफ्रीका महाद्वीप में। और अफ्रीका में देश कौन सा है? दक्षिण अफ्रीका। इसके बाद है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट स्टेपी। ये बहुत बार आता है। स्टेपी जो घास के मैदान है यूरेशिया में पाए जाते हैं। यूरेशिया, और यूरेशिया दो शब्दों से मिलकर बना है, यूरोप तथा एशिया। यूरोप और एशिया। और यूरोप कौन सा? पूर्वी यूरोप। और एशिया का भाग कौन सा? मध्य एशिया। बहुत बार पेपर में आया है। मध्य एशिया में जो शीतोष्ण कटिबंध घास के मैदान उन्हें क्या बोलते हैं? स्टेपी। यूरेशिया में घास के मैदान को क्या बोलते हैं? स्टेपी। और सबसे अधिक कौन से देश में फैले हैं? रूस के अंदर। यूरोप का रूस और मध्य एशिया कुछ देशों में कौन सा घास का मैदान है? स्टेपी। और आखिरी है पांचवा डाउन्स। जो डाउन्स घास के मैदान है ये कहाँ पर है? ऑस्ट्रेलिया। तो पांचों ग्रासलैंड बड़े इंपॉर्टेंट है। प्रेरी उत्तर अमेरिका यूएसए, पंपास दक्षिण अमेरिका अर्जेंटीना, वेल्ड दक्षिण अफ्रीका में, स्टेपी यूरेशिया, यूरोप और एशिया में पाए जाते हैं। और यूरोप का कौन सा देश ज़्यादा पेपर में आता है? रूस। और डाउन्स कौन सा, डाउन्स कहाँ पाया जाता है? ऑस्ट्रेलिया में। अब दो बचे हैं, दो जोन बचे हैं। देखो ये पेपर में ज़्यादा नहीं पूछता। 45 डिग्री से 66 डिग्री के बीच में सब पोलर जोन कहलाता है, उत्तर में भी और दक्षिण में भी यहाँ ठंड पड़ती है। और साढ़े छियासठ से 90 के बीच में बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है, बर्फ पड़ती है, इसको बोलते हैं पोलर। आज की वीडियो में बस इतना ही। बेसिक ज्योग्राफी का सिर्फ एक लेक्चर बाकी है, कौन सा? देशांतर, जिसको बोलते हैं लॉन्गिट्यूड यानी कि टाइम जोन। वो नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। Bye bye, take care.